दोस्तों क्या आप जानते हो अरस्तु के अनुसार जीवन में प्रगति के पाँच आधार क्या है अरस्तु एक गिरीग दार्शनिक थे वे दुनिया के बड़े बड़े विचारकों में से एक थे अरस्तु ने जीवन की उन्नती के लिए पाँच बाते बताई हैं जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ इन बातों को आप जीवन में अपना कर सफलता और उन्नती प्राप्त कर सकते हो एक बार शिश्य ने अरस्तु से पूछा गुरुजी हमें जीव को समझाते हुए वह बड़े प्यार से बोले जीवन में प्रगति के पाँच आधार हैं सबसे पहला अपना दायरा बढ़ाओ संकीर स्वार्त परत्ता से आगे बढ़कर सामाजिक बनो दोस्तों अगर हम अपना दायरा बढ़ाते हैं और समाज में मिलने जुलने लगते हैं और समाज के काम करते हैं तो लोग हमें जानने लगते हैं जिसके साथ साथ हमारा व्यापार भी बढ़ने लगता है दूसरा तुम आज की उपलग्दियों पर संतोज करो भावी प्रगति की आशा करो तीसरा आधार बताया है दूसरों के दोस्त ढूणने में अपनी सक्ति क खर्च ना करके अपने को उचा उठाने का प्रियाश करो अपने ज्यान को बढ़ाने का प्रियाश करो दोस्तों बहुत से वेक्ति ऐसे होते हैं जो दूसरों की बाते करते रहते हैं उनकी कमिया खोजने में भी अपना बहुत सा समय और सक्ति को खर्च कर देते हैं अगर व अरस्तु ने बताया है कि कटनाईयों को देखकर चिंता मत करो, निरास मत हो, वरन धैर्य और सहाज के साथ उनके निवारण का उपाये खुरने में जूट जाओ। अगर हम अकठनाईयों को देखकर चिंता करने लगेंगे तब ना तो हम सही से सोच पाते हैं और ना उनसे निकलने का कोई रास्ता ही खोज पाते हैं। पांचवा आधार अरस्तु जी ने बताया है कि हर किसी में अच्छाई की खोज करो। उससे कुछ सीख कर अपना ग्यार और अनुबब बढ़ाओ। इसलिए मेरे बच्चो इन पांच बातों को हमेशा याद रखो। यही पांच आधार हैं जिनके बालन करने पर कोई भी मनुस्य उन्नती के उच्छ सिकर पर पहुंश सकता है। दश्यवाद।